आज के इस वीडियो में हम India के दो सबसे अच्छे Mixer Grinder के बीच Comperision करने वाले हैं। एक तो फिलिप्स कंपनी की तरफ से आता है, जिसका model name Philips Viva collection H L seven seven zero one slash zero zero है, और दूसरा Mixer Grinder बोच कंपनी की तरफ से आता है, जिसका model name Bosch pro mixer grinder. आपसे अनुरोध है कि आप इस वीडियो को लास्ट तक देखें, जिससे आपको मालूम हो जाए कि इन दोनों Mixer Grinder में कौन सबसे अच्छा है। तो सबसे पहले हम Comperision करते हैं इनके वॉट के बीच में। तो Philips Viva collection mixer grinder 750 watt वाला है और Bosch pro mixer grinder 1000 watt वाला है। आपको बता दें कि जिस Mixer Grinder का वॉट जितना ज़्यादा होता है, उससे उतना ज़्यादा हैवी काम आसानी से होता है। इसीलिए यदि आप अपने घर के लिए Mixer Grinder खरीदना चाहते हैं तो फिलिप्स के इस Mixer Grinder को खरीद सकते हैं, लेकिन यदि आप रेस्टोरेंट, होटल के लिए Mixer Grinder खरीद है तो आपको बोच के इस Mixer Grinder को चूज करना चाहिए, क्योंकि होटल और रेस्टोरेंट में Mixer Grinder का काम घर से ज़्यादा होता है। आगे बढ़ते हैं और अब Comperision करते हैं किस Mixer Grinder में कितने जार दिए जा रहे हैं। तो Philips Viva Collection के Mixer Grinder में मिल रहे जारों की संख्या चार है, जबकि Bosch Pro mixer grinder में मिल रहे जारों की संख्या तीन है। इन जारों में आपको एक वेट ग्राइंडिंग जार, एक ड्राई ग्राइंडिंग जार और एक चटनी जार देखने को मिल जा रहा है। आपको बता दें कि स्टेनलेस स्टील से बने जार में न तो जंग लगता है और यह क्लीन करने भी बहुत आसान होता है। यहाँ पर मैं आपको एक बोनस टिप देता हूँ कि आप कभी भी जार में नमक डालकर ग्राइंडिंग न करें, नहीं तो उसमें जंग बहुत जल्द लग जाएगा। आगे बढ़ते हैं और अब Comperision करते हैं कि किस Mixer Grinder पर कितने साल की वारंटी मिल रही है। तो Philips Viva Collection और बोच प्रो के दोनों Mixer Grinder पर दो दो साल की वारंटी दी जा रही है। मेरे हिसाब से इलेक्ट्रॉनिक चीज़ों पर जितना ज़्यादा वारंटी मिल रहा हो उतना ज़्यादा अच्छा होता है। आगे बढ़ते हैं और अब Comperision करते हैं इनके प्राइस के बीच में, लेकिन इससे पहले हम इनके स्पेशल फीचर के बीच में Comperision कर लेते हैं। तो फिलिप्स के इस Mixer Grinder में 19,500 आरपीएम वाला मोटर लगा हुआ है, जो 30 मिनट तक लगातार ग्राइंड कर सकता है। इसके अलावा इसमें ऑटो कट ऑफ फीचर दिया गया है, जो Mixer Grinder को डैमेज होने से बचाता है, जिससे आप Mixer Grinder को कई साल तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें चार स्पीड सेटिंग्स दिया जा रहा है और इसमें स्ट्रांग सक्शन फीट लगा हुआ है, जो ग्राइंडिंग करते वक्त Mixer Grinder को स्टेबल रखता है। अब बात करते हैं Bosch Pro mixer grinder के स्पेशल फीचर की। तो इस मिक्सर को आप कंप्लीटली हैंड फ्री ऑपरेट कर सकते हैं, मतलब ग्राइंडिंग करते वक्त आपको जार पकड़ने की जरूरत नहीं है। यह Mixer Grinder भी स्टेनलेस स्टील से बना हुआ है। इसके अलावा बोच के इस Mixer Grinder में भी आपको ये दो इंपॉर्टेंट फीचर देखने को मिल जाते हैं, एक तो 30 मिनट यूज का और दूसरा ओवरलोड प्रोटेक्शन फीचर का। मेरे हिसाब से कभी भी Mixer Grinder को लगातार इस्तेमाल नहीं करना चाहिए।
नहीं तो इसके खराब होने का चांस बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए मिक्सर ग्राइंडर को पाँच मिनट इस्तेमाल करने के बाद दो मिनट का स्टॉप दे देना चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं और Comperision करते हैं इनके सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट के बीच, जो कि है प्राइस। तो फिलिप्स वाइबा कलेक्शन के इस मिक्सर ग्राइंडर का प्राइस पाँच हज़ार सात सौ रुपये है, जबकि बोच प्रो के इस मिक्सर ग्राइंडर की प्राइस सात हज़ार रुपये है। आपको बता दें कि इन मिक्सर ग्राइंडर के प्राइस डील और ऑफर के कारण हमेशा चेंज होते रहते हैं, इसलिए यदि आप इनके लेटेस्ट प्राइस को चेक करना चाहते हैं या फिर इनको खरीदना चाहते हैं तो मैंने आप सबकी सुविधा के लिए इनके बेस्ट डिस्काउंटेड लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, जहां से जाकर आप खरीद कर सकते हैं।